Hello everyone, good morning all of you. Jay's Academy में सभी प्यारे साथियों का हार्दिक स्वागत है। आज है बारह मार्च और हम लोग बारह मार्च से बनने वाले सभी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आज की क्लास में कवर करने वाले हैं। और साथ ही हम लोग देखेंगे जो हमारा जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया है, इससे आपका जो आगामी एग्ज़ाम लगा हुआ है, जैसे कि हमारा यूपी बीड का एंट्रेंस हो गया, एमटीएस हुआ, इस प्रकार के कई एग्ज़ाम हमारे आगामी लगे हुए हैं। उन सभी के लिए जो हमारा जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया है, इम्पोर्टेंट रहने वाला है। तो सभी लोग एक बार क्लास को शेयर कीजिए, जितने लोग भी क्लास में आए हुए हैं। फिर क्लास को हम लोग विधिवत प्रारंभ करते हैं और क्लास के अंत तक सभी लोगों को रहना है, ताकि जो भी हमारा क्वेश्चन है किसी भी प्रकार का छूटना नहीं चाहिए। तो देखिए, इसमें हमारा फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि वर्ष 2023 में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का कौन सा संस्करण आयोजित हुआ है। ऑप्शन आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं। ऑप्शन ए है हमारा सोलहवां, बी है सत्रहवां, सी है अठारहवां और डी है उन्नीसवां। तो सभी लोग आंसर कीजिए कि जो वर्ष 2023 में जी ट्वेंटी का शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया है उसका कौन सा संस्करण था। तो इसमें हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी वर्ष 2023 में जो सी जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन आयोजित हुआ है उसका अठारहवां संस्करण था। अब देखिए इसके बारे में कुछ डिटेल से जान लेते हैं, जैसे कि इसमें दिया गया है। अगला प्रश्न है हमारा कि जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 की अध्यक्षता किस देश ने की थी। यानी जो 2023 में जी ट्वेंटी आयोजित किया गया है तो इसकी अध्यक्षता किस देश के द्वारा की गई है, ये हमारे क्वेश्चन में बताया गया है। ऑप्शन देखिए, ए है भारत, बी है ब्राजील, सी है इंडोनेशिया और ऑप्शन डी है हमारा बेल्जियम। तो आंसर कीजिए सभी लोग कि जो हमारा जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 आयोजित किया गया है इसकी अध्यक्षता किस देश के द्वारा की गई है। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी भारत ने जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 की अध्यक्षता की है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। पहले तो इसके बारे में हम लोग जी ट्वेंटी जो ग्रुप है इसमें देखेंगे कि ये कितने कंट्रीज़ का एक समूह है। तो देखिए जी ट्वेंटी ये उन्नीस देशों का समूह है, प्लस इसमें यूरोपीय संघ एक है, यानी हम कह सकते हैं कि ये ट्वेंटी कंट्रीज़ का एक समूह है। स्थापना की बात की जाती है तो ये 26 सितंबर 1999 में इसकी स्थापना हुई थी।
और भारत भी जी ट्वेंटी का हिस्सा है। कभी अगर क्वेश्चन दिया जाता है कि इंडिया हमारा जी ट्वेंटी का हिस्सा है या नहीं है, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा कि इंडिया हमारा जी ट्वेंटी का हिस्सा है। अब देखिए जी ट्वेंटी का पहला सम्मेलन कहाँ पर आयोजित किया गया है, तो ये अमेरिका में आयोजित किया गया है, याद रखना है। अगर क्वेश्चन दिया जाता है तो हमारा ये भी पूछे सकता है कि इसका पहला सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है, तो अमेरिका में आयोजित किया गया है। किस वर्ष आयोजित किया गया है, तो 2008 में आयोजित किया गया है। अब देखिए कुछ सम्मेलन इसमें दिए गए हैं जो कि इम्पोर्टेंट रहते हैं, जैसे कि सोलहवां सम्मेलन जी ट्वेंटी का कहाँ पर आयोजित किया गया है, तो ये इटली में आयोजित किया गया है। किस वर्ष आयोजित किया गया है, तो 2021 में आयोजित किया गया है। देखिए अगर हमारा करंट का क्वेश्चन आएगा तो हमारा जो 21, 22 और 23 इसी डेट से हमारे पूछे जाएंगे। तो 2023 में जो जी ट्वेंटी का शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया है ये हमारी इंडिया में किया गया है। अगर 2022 की बात की जाती है तो इंडोनेशिया में किया गया है और इसका सत्रहवां सम्मेलन था, याद रखना है। और 2021 में ये इटली में आयोजित किया गया है और ये सोलहवां सम्मेलन था। तो ये तीनों सम्मेलन हमें याद रखने होंगे। सोलहवां इटली में हुआ था और 2021 में, सत्रहवां 2022 में आयोजित किया गया है इंडोनेशिया में, अठारहवां जी ट्वेंटी सम्मेलन 2023 में आयोजित किया गया है जो कि हमारी इंडिया में आयोजित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आइए, क्या दिया गया है हमारा क्वेश्चन देखिए कि जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 की थीम क्या थी। देखिए टॉपिक हमारा इम्पोर्टेंट है, आगे आपको जो भी आप एग्ज़ाम दोगे उसमें आपको क्वेश्चन मिलने वाला है इस क्लास से। तो चलिए इसमें देखिए ऑप्शन क्या दिए गए हैं। वासुधैव कुटुंबकम, ऑप्शन बी है एक पृथ्वी एक कुटुंब एक भविष्य, ये हमारा ऑप्शन बी है। सी है one earth one family one future, ये हमारा ऑप्शन सी में दिया गया है। ऑप्शन डी है हमारा उपरोक्त सभी। तो आंसर कीजिए कि जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन जो 2023 में आयोजित किया गया था इसकी थीम क्या है। देखिए कोई भी शिखर सम्मेलन होता है, कोई भी सम्मेलन आयोजित किया जाता है, उसकी थीम हमारे लिए इम्पोर्टेंट हो जाती है। दूसरा पॉइंट इम्पोर्टेंट रहता है कि किस स्थान पर आयोजित किया गया है। तीसरा पॉइंट ये हमारे लिए इम्पोर्टेंट रहता है कि इसकी अध्यक्षता किसने की थी। तो हमारे क्वेश्चन में जो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया है 2023 में, इसकी थीम के बारे में चर्चा की गई है। तो ऑप्शन आपके सामने रखे हुए हैं सभी स्क्रीन पर, आंसर कीजिए सभी लोग।
तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी उपर्युक्त सभी। ठीक है, उपर्युक्त सभी। अब देखिए उपर्युक्त सभी कैसे हो सकते हैं। ऑप्शन ए में दिया गया है वसुधैव कुटुंबकम, तो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन जो 2023 में इसकी थीम थी तो वो संस्कृत में थीम है वसुधैव कुटुंबकम। अगर हिंदी में बात की जाती है कि इसकी थीम हिंदी लैंग्वेज में क्या है, तो एक पृथ्वी एक कुटुंब और एक भविष्य, ये हिंदी में थीम हो जाएगी। ठीक है, ये हिंदी लैंग्वेज में है और ये हमारी संस्कृत लैंग्वेज में हो जाएगी। अगर यहीं पर हम इंग्लिश की बात करते हैं कि इंग्लिश लैंग्वेज में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन जो 2023 की थीम है वो क्या है, तो वन अर्थ वन फैमिली और वन फ्यूचर, ये इंग्लिश लैंग्वेज में थीम हो जाएगी। इसलिए हमारा राइट आंसर हो गया है ऑप्शन डी, यानी उपर्युक्त तीनों थीमें हमारी दी गई हैं जो कि संस्कृत लैंग्वेज में भी है, हिंदी लैंग्वेज में भी है और इंग्लिश लैंग्वेज में भी दी गई है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है कि जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 का लोगो कहाँ से प्रेरित है। इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ऑप्शन सारे दिए गए हैं। India's national flag, option B है Russia's national flag, option C है फ्रांस नेशनल फ्लैग और ऑप्शन डी है हमारा इनमें से कोई नहीं। तो सभी लोग फास्ट आंसर कीजिए कि जी ट्वेंटी जो शिखर सम्मेलन 2023 का लोगो है ये कहाँ से प्रेरित किया गया है। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी जो इंडियाज नेशनल फ्लैग है यहाँ से जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 का लोगो प्रेरित किया गया है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है कि भारत की जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी 2023 का एजेंडा क्या है। ऑप्शन सारे आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं, सभी लोग आंसर कीजिए। जैसे कि आपको ऑप्शन ए दिख रहा है समावेशी महत्वाकांक्षी कार्रवाई उन्मुख, ऑप्शन बी है inclusive ambitious action oriented, option C है हमारा उपयुक्त दोनों, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। सभी लोग आंसर कीजिए, हमारा राइट आंसर क्या होगा।
तो क्वेश्चन फाइव का हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी उपर्युक्त दोनों। इसमें भी उपर्युक्त दोनों इसलिए हो जाएंगी क्योंकि इसमें जो समावेशी, महत्वाकांक्षी और कार्रवाई उन्मुख ये ऑप्शन दिया गया है, तो ये हिंदी लैंग्वेज में एजेंडा है। ठीक है, हिंदी लैंग्वेज में अगर एजेंडा की बात की जाती है तो समावेशी, महत्वाकांक्षी, कार्रवाई उन्मुख ये हिंदी लैंग्वेज हो जाएगी। अगर यहीं पर हम इंग्लिश लैंग्वेज में बात करते हैं तो इंक्लूसिव, एम्बियस, एक्शन ओरिएंटेड ये हमारी इंग्लिश लैंग्वेज में एजेंडा हो जाएगा। इसलिए हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी उपर्युक्त दोनों। यहाँ तक सभी को क्लियर हुआ, समझ में आया? चलिए अगला क्वेश्चन देखिए हमारा क्या है। क्वेश्चन दिया गया है कि जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 की अध्यक्षता कौन सा देश करेगा। अभी हाल ही में हमने क्वेश्चन पिछली स्लाइड में देखा था कि 2023 में किसने किया है, तो हमारी इंडिया ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर हमसे ये पूछा गया है कि जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन जो 2024 में आयोजित किया जाएगा उसकी अध्यक्षता किस देश के द्वारा की जाएगी। ऑप्शन देखिए, भारत, बी है ब्राजील, सी है इंडोनेशिया और डी है बेल्जियम। तो सभी लोग आंसर कीजिए, हमारा राइट आंसर क्या होगा। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी ब्राजील 2024 में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता करेगा। देखिए जो 2023 में ये शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया है ये 18वां सम्मेलन था, और जो 2024 में आयोजित होगा ब्राजील में, तो कौन सा शिखर सम्मेलन होगा? 19वां। ठीक है, तो ये 19वां संस्करण हो जाएगा और ब्राजील इसकी अध्यक्षता करेगा। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ देखिए हमारा क्या दिया गया है कि जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2022 की अध्यक्षता किस देश ने की थी। इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है हमारा, ऑप्शन भी दिए गए हैं। ऑप्शन ए है भारत, बी है अमेरिका, सी है इंडोनेशिया और डी है बेल्जियम। आंसर कीजिए सभी लोग कि 2022 की जो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन आयोजित किया जाएगा इसकी अध्यक्षता किस देश के द्वारा की जाएगी।
तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी इंडोनेशिया के द्वारा जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2022 की अध्यक्षता की गई थी। यहाँ तक सभी को क्लियर हुआ, समझ में आया? एक बार सभी लोग थंबनेल प्रेस कीजिए तो क्लास को आगे बढ़ाते हैं। सभी को अगर क्लियर समझ में आ रहा है सभी लोग थंबनेल प्रेस कीजिए। चलिए वेरी गुड क्लास, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, इसके बारे में देखिए जो 2022 में आयोजित किया गया था, ये इसका सत्रहवां जी ट्वेंटी सम्मेलन 2022 में इंडोनेशिया में किया गया था। भारत की तरफ से अध्यक्षता पीएम नरेंद्र मोदी ने की थी और इसकी थीम थी रिकवर टुगेदर रिकवर स्ट्रॉन्गर, इसकी थीम थी जो कि इम्पोर्टेंट हो जाती है। थीम देखिए ध्यान से क्या है, रिकवर टुगेदर रिकवर स्ट्रॉन्गर, ये थीम थी। और सोलहवां जो संस्करण था तो ये 2021 में आयोजित किया गया था और अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी, तो इटली के द्वारा अध्यक्षता की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन नंबर एट हमारा दिया गया है कि पहले जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता किस देश ने की थी, यानी जो पहला शिखर सम्मेलन हुआ था जी ट्वेंटी का, इसकी अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी। ऑप्शन दिए गए हैं भारत, बी है अमेरिका, सी है इंडोनेशिया और डी है बेल्जियम। सभी लोग आंसर कीजिए, हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी पहला जो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन हुआ था उसकी अध्यक्षता यूएसए यानी अमेरिका के द्वारा की गई थी। अब देखिए जो यहाँ पर अमेरिका ने अध्यक्षता की थी, अगर यहाँ पर आपसे टाइम टेबल दे दिया जाए कि किस सन में की थी यानी किस समय की थी, तो 2008 में अमेरिका ने जी ट्वेंटी की अध्यक्षता की थी। और उस समय अध्यक्ष कौन थे यानी अध्यक्ष कौन बनाए गए थे इस सम्मेलन के, तो जॉर्ज डब्ल्यू बुश और ये अमेरिका के राष्ट्रपति थे। इतना याद रखना है सभी को। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन हमारा दिया गया है, जी ट्वेंटी समूह की स्थापना कब हुई है? देखिए, ये हमारा करंट का ही नहीं, ये हमारा gk का भी पोर्शन हो जाएगा। देखिए, gk का साइड क्या रहता है कि अगर कुछ ये gk हमारा वही पार्ट बनता है, जैसे आज जो हमने करंट पढ़ा है, कुछ दिनों का बाद ये हमारे जीएस में पार्ट में डिवाइड हो जाएगा। जैसे कि अभी हाल ही में कोविड काल रहा था, तो कोविड काल जितने समय तक रहा था वो हमारा करंट था। आज तक वो हमारा gk का पार्ट बन चुका है, क्योंकि अभी तक जब तक हम उसे पढ़ते रहे हैं वो हमारा सिक्स मंथ से लेकर वन ईयर तक हमारा करंट रहता है। उसके बाद हमारा वो जीएस के पार्ट में चला जाता है, gk के पार्ट में चला जाता है। इसलिए जो हाल में चर्चाएँ होती हैं वो हमारी करंट में रहती हैं। तो मान के चलिए कि जो जी ट्वेंटी समूह की स्थापना हुई है ये हमारे करंट का पार्ट नहीं रहा है, फिर भी हमें gk के पोर्शन में रखकर इसको पढ़ना जरूरी हो गया है। इसलिए देखिए कि जी ट्वेंटी समूह की जो स्थापना है ये कब हुई थी। ऑप्शन सारे दिए गए हैं। नाइनटीन नाइन्टी फोर में, ऑप्शन बी है नाइनटीन नाइन्टी नाइन में, बी है टू थाउजेंड में, ऑप्शन डी है नाइनटीन फोर्टी फाइव में। तो सभी लोग आंसर कीजिए कि जी ट्वेंटी जो समूह है इसकी स्थापना कब हुई थी। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी नाइनटीन नाइन्टी नाइन में, उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में जी ट्वेंटी समूह की स्थापना हुई थी। क्वेश्चन नंबर टेन पर आते हैं, क्या दिया गया है पहले इसके बारे में कुछ डिटेल से जान लेते हैं कि जी ट्वेंटी समूह की स्थापना नाइनटीन नाइन्टी नाइन यानी उन्नीस सौ निन्यानवे में सात देशों America, Britain, Canada, Germany, France और जापान और इटली के विदेश मंत्रियों द्वारा की गई थी। याद रखना है, कभी क्वेश्चन दिया जाता है कि इसकी स्थापना किन देश के मंत्रियों द्वारा हुई है, तो इतने सात देश शामिल थे। अमेरिका था, ब्रिटेन, कनाडा, जर्मनी, फ्रांस और जापान। ठीक है, इन देशों के द्वारा की गई है ताकि दुनिया की उभरती हुई अर्थव्यवस्थाओं को एक साथ ला लाया जा सके, इसलिए इस सम्मेलन की स्थापना की गई थी। क्वेश्चन नंबर टेन हमारा दिया गया है कि जी ट्वेंटी समूह में कितने सदस्य देश शामिल हैं, यानी जो जी ट्वेंटी समूह है इसमें कितने मेंबर्स हैं, ये हमारे क्वेश्चन में दिया गया है। ऑप्शन देखिए, अठारह देश और एक यूनियन संघ है। ऑप्शन बी है उन्नीस देश और एक यूनियन संघ है। ऑप्शन सी है अठारह देश और दो यूनियन संघ। ऑप्शन डी है हमारा सात देश और एक यूनियन संघ। आंसर कीजिए क्वेश्चन नंबर टेन का हमारा राइट आंसर क्या होगा।
तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी 19 देश और एक यूनियन यूरोपियन संघ है। तो टोटल हो गई 20, यानी टोटल मेंबर्स कितने हैं जी ट्वेंटी समूह में? 20 सदस्य हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व हमारा दिया गया है, इसके बारे में देख लीजिए कि जो हमारे यहाँ पर 19 देश हैं वो कौन-कौन से हैं, एक बार सभी देश देख लीजिए। पहला देश है अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया, ब्राजील, कनाडा, चीन, फ्रांस, जर्मनी और भारत। इंडोनेशिया, इटली, जापान, दक्षिण कोरिया, कॉमा मैक्सिको, रूस, सऊदी अरब, दक्षिण अफ्रीका, तुर्की, यूनाइटेड किंगडम, संयुक्त राज्य अमेरिका और एक यूरोपीय संघ है। यानी टोटल देशों की अगर काउंटिंग की जाती है तो 19 कंट्रीज मेंबर्स हैं जी ट्वेंटी के। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है कि भारत जी ट्वेंटी समूह का सदस्य कब बना था? ऑप्शन दिए गए हैं 1998 में, ऑप्शन बी है 1999 में, सी है 2002, ऑप्शन डी है 2012। आंसर कीजिए सभी लोग, हमारा राइट आंसर क्या होगा? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी 1999 में जी ट्वेंटी समूह का सदस्य हमारा बना था भारत। याद रखना है, स्थापना की बात की जाती है फिर भी हम 1999 ही लगाएंगे और स्थापना के समय में ही हमारा इंडिया जी ट्वेंटी का मेंबर्स बन गया था। अगले क्वेश्चन पर आइए। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व हमारा है कि जी ट्वेंटी विदेश मंत्रियों की बैठक 2023 में कहाँ आयोजित हुई है? ऑप्शन ए है इंदौर मध्य प्रदेश, बी है भोपाल मध्य प्रदेश, सी है संभाजी नगर महाराष्ट्र, ऑप्शन डी है हमारा नई दिल्ली। तो आंसर कीजिए सभी लोग कि जो 2023 में इंडिया ने अध्यक्षता की थी जी ट्वेंटी की, तो यहाँ पर जो बैठक आयोजित की गई थी, कहाँ पर ये बैठक संपन्न हुई थी, ये हमारे क्वेश्चन में दिया गया है।
तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी नई दिल्ली में आयोजित की गई थी ये बैठक। अगर अध्यक्षता की बात की जाती है कि इसकी अध्यक्षता किसने की थी, तो विदेश मंत्री के द्वारा की गई थी। एक बार सभी लोग कमेंट कीजिएगा कि वर्तमान में विदेश मंत्री कौन है। वेरी सिंपल क्वेश्चन है हमारा, सभी लोग फास्ट आंसर कीजिए कि वर्तमान समय में हमारी इंडिया के विदेश मंत्री कौन है। तो कौन है? एस जयशंकर। याद रखना है, एस जयशंकर ये वर्तमान समय में इंडिया के विदेश मंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा दिया गया है कि भारत में जी ट्वेंटी की पहली बैठक 2023 कहाँ आयोजित हुई है? ऑप्शन सारे स्क्रीन पर दिख रहे हैं, जैसे कि ऑप्शन ए दिया गया है कच्छ गुजरात, बी है बेंगलुरु कर्नाटक, सी है संभाजीनगर महाराष्ट्र और डी है पांडुचेरी। आंसर कीजिए सभी लोग। तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, यानी संभाजीनगर महाराष्ट्र में जी ट्वेंटी की पहली बैठक 2023 में आयोजित की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है कि भारत के पहले मॉडल जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है? ऑप्शन ए है अमिताभ कांत, बी है नरेंद्र मोदी, सी है द्रौपदी मुर्मू और डी है जगदीश धनखड़। आंसर कीजिए कि जो भारत के पहले मॉडल जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन है, इसकी 2023 में इसमें जो उद्घाटन किया है किसके द्वारा किया गया है? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी अमिताभ कांत के द्वारा इसमें उद्घाटन किया गया है। ठीक है, अगर यहाँ पर आयोजन पूछा जाता है कि इसका आयोजन कहाँ किया गया था, तो मुंबई में इसका आयोजन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है कि जी ट्वेंटी दो हज़ार तेईस के तहत आयोजित थिंक ट्वेंटी बैठक का आयोजन किस शहर में किया गया है? ऑप्शन ए है भोपाल एमपी, बी है बेंगलुरु कर्नाटक, सी है संभाजीनगर महाराष्ट्र, ऑप्शन डी है नई दिल्ली। आंसर कीजिए कि जी ट्वेंटी दो हज़ार तेईस के तहत आयोजित थिंक ट्वेंटी बैठक जो है, इसका आयोजन किस शहर में किया गया है? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन यानी भोपाल एमपी में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन हमारा सिक्सटी दिया गया है इसमें कि भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत पहली महिला ट्वेंटी बैठक 2023 कहाँ आयोजित हुई है? ऑप्शन ए है इंदौर मध्य प्रदेश, बी है भोपाल मध्य प्रदेश, सी है संभाजी नगर महाराष्ट्र, डी है इनमें से कोई नहीं यानी नन ऑफ दीज. तो हमारा राइट आंसर क्या होगा? देखिए क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है कि भारत की जो जी ट्वेंटी की अध्यक्षता है, इसके तहत पहली महिला ट्वेंटी बैठक जो 2023 है, ये कहाँ आयोजित हुई है? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी संभाजी नगर महाराष्ट्र में आयोजित की गई है। संभाजी नगर ये महाराष्ट्र का एक ज़िला है, याद रखना है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन हमारा है कि 2023 में जी ट्वेंटी संस्कृति कार्य समूह की पहली बैठक कहाँ आयोजित हुई है? ऑप्शन ए है इंदौर मध्य प्रदेश, बी है बेंगलुरु कर्नाटक, सी है संभाजी नगर महाराष्ट्र और डी है खजुराहो एमपी। तो राइट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन ध्यान से देखिएगा कि 2023 में जी जी ट्वेंटी संस्कृति कार्य समूह की पहली बैठक जो हुई है, ये कहाँ पर हुई है? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यानी खजुराहो मध्य प्रदेश में इसका आयोजन किया गया है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। क्या है कि भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के हिस्से के रूप में पहली टूरिज्म वर्किंग ग्रुप यानी टी डब्ल्यू जी कहाँ आयोजित हुई है? ऑप्शन देखिए, कच्छ गुजरात, बी है बेंगलुरु कर्नाटक, सी है संभाजी नगर महाराष्ट्र और डी है खजुराहो एमपी। क्वेश्चन दोबारा से देख लीजिए कि भारत की जो जी ट्वेंटी अध्यक्षता के हिस्से के रूप में पहली टूरिज्म वर्किंग ग्रुप यानी टी डब्ल्यू जी है, ये कहाँ पर आयोजित की गई है?
तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कच्छ गुजरात। याद रखना है, गुजरात में ही एक जिला है, कौन सा है? कच्छ। वहाँ पर टूरिज्म वर्किंग ग्रुप यानी टी डब्ल्यू जी आयोजित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन हमारा क्या है कि भारत में जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत पहली एनर्जी ट्रांजिशन वर्किंग ग्रुप यानी ई टी डब्ल्यू जी बैठक 2023 ये कहाँ आयोजित हुई है? ऑप्शन ए है कच्छ गुजरात, बी है बेंगलुरु कर्नाटक, सी है संभाजीनगर महाराष्ट्र और डी है खजुराहो एमपी। ऑप्शन हमारे वही हैं, क्वेश्चन भी हमारा थोड़ा घुमा दिया गया है और क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना है। क्या है कि एनर्जी ट्रांजिशन वर्किंग ग्रुप, जिसको हम शॉर्ट में बोलते हैं ई टी डब्ल्यू जी, इसकी जो बैठक 2023 में आयोजित की गई है, ये कहाँ पर आयोजित की गई है ये हमें बताना है, जो कि हमारे ऑप्शन में छिपा हुआ है इसका आंसर। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी बेंगलुरु कर्नाटक में ई टी डब्ल्यू जी इसकी 2023 में बैठक संपन्न हुई है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पर आते हैं, जो कि हमारा अंतिम क्वेश्चन दिया गया है कि जी ट्वेंटी देशों के वित्त मंत्रियों और केंद्रीय बैंक गवर्नरों की बैठक कहाँ आयोजित की गई है? ऑप्शन देखिए, इंदौर मध्य प्रदेश, बेंगलुरु कर्नाटक, संभाजीनगर महाराष्ट्र, ऑप्शन डी है न्यू दिल्ली। आंसर कीजिए सभी लोग, एक बार क्वेश्चन दोबारा से रिवाइज कीजिए, फिर आंसर कीजिए कि जी ट्वेंटी देशों के जो वित्त मंत्रियों और केंद्रीय बैंक गवर्नरों की बैठक है ये कहाँ पर आयोजित की गई है? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी बेंगलुरु कर्नाटक में जो केंद्रीय बैंक के गवर्नर हैं और जो देश के वित्त मंत्री हैं, इनकी बैठक दो दो हज़ार तेईस में आयोजित हुई है। ये बेंगलुरु कर्नाटक में आयोजित हुई है। तो ये थी हमारी आज की क्लास जी ट्वेंटी से संबंधित, जो कि हमारे हर एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट है। तो आज की क्लास यहीं पर समाप्त करते हैं। जितने लोग भी क्लास में आए हुए हैं सभी लोग एक बार क्लास को लाइक करें और शेयर अवश्य करें। फिर मिलेंगे हम लोग कल इसी समय लाइव क्लास सुबह छः बजे।